नमस्कार दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको हफ्ते में तीन वर खाने से डाइबिटेज, बढ़ता वजन और कबज के समस्य चुरकारा में जाएगा और हडिये मजबूत होंगी जी हाँ दोस्तों ग्रीन बीन्स यानि गवार की फल सब्सक्राइबर, विटामिन्स और कार्बोहाइडरेट होते हैं इसके अलावा इसमें फासफोर्स, कैल्शियम, आइरन और पोटेशियम भी होता है जो दिल से संबंदे समस्य हैं नहीं होने देता हफ़ते में तीन बार ग्रीन बीन्स खाने से डाइबेडिज कंट्रोल में रहती है इसके अलावे पे ग्रीन बीन्स को खाने के कई फायदे हैं आज हम आपको उनी फायदों के बारें बताएंगे दोस्तों आगे बढ़ने इस पहले अगर भी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लग बहुत जैदा होती है जो दिल को स्वस्त रखने का काम करती है ग्रीन बीन्स में मुझूद फायबर ब्लड शूगर कंट्रोल करने मदद करते हैं इसमें फायबर की भरपूर मात्र होती है जो खाने को पचाने मददगार है डाइबिडिज मरीज कच्ची बीन्स भी खा सकत है बीन्स में फ्लेवो नाइट्स और केप फ्रॉल होता है जो श्रीर में कैंसर पैदा करने वाले सेल्स नहीं बनने देता एक अध्यन कंदरान अगर आप सब्ता में तीन से चार वर बीन्स खाते हैं तो कैंसर होना खत्रा बहुत कम हो जाता है जिन लोगों को पेड़ से सम मन्दी समस्य रहती है उनको बीन्स का सेंफृन जरूर करना चाहिए इसमें पाई जाने वाले गुन खाना पचाने में सहाइक होते है कब्ज और और अपचिकी समस्य से निजात पाने के लिए ग्रीन बीन्स घाएं ग्रीन बीन्स में हाइपोगलेसेमिक और हाइपोगलेपिडिक होता है जो हाइपर टेंशन को दूख करना काम करता है हफते में एक बार इसका सेवन करने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है ग्रीन बीन्स को इसकी सबजी खाने से महिलाओं को पिरियर्स के दुरान होने वाले समस्य से काफी आराम मिलता है क्योंकि इसमें फैर्स और कोलिस्टिल कम होता है और यह फाइबर यह प्रोटीन का बहुत बड़े अस्त्रोत है बीन्स में कैल्शियम, मिनरल और कई पोशिक तत्व होते हैं जो हड्यों का मजबूत करती है जिन लोग को हाथों प्यारों की हड्यों में दर्द या सूजन रहती है उनको बीन्स का सेवन जरूर करना चाहिए बीन्स खान से हड्या मजबूत बनने लगती है तो दोस्तों यह थी ग्रीन्स बीन्स के बारे में जानकारी और उसके फायदों के बारे में उमीद है आपको यह जांकर अच्छे लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ उसको शेर जरूर करना दोस्तों आप अपने दोस्तों को इजाज़ेत दीजिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार धनेवाद